हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करेंगे solid waste management में। क्वेश्चन हमारा ये है कि आपको बताना है कि ठोस अपशिष्ट कितने प्रकार के होते हैं, यानी टाइप्स ऑफ solid waste. दोस्तों, अगर हम ठोस अपशिष्ट की बात करते हैं या solid waste की बात करते हैं तो ये मुख्यतः चार प्रकार के होते हैं। एक होता है municipal waste, industrial waste, hazard waste और बायोमेडिकल वेस्ट। नगर पालिका अपशिष्ट या औद्योगिक अपशिष्ट या भयावह अपशिष्ट, या हम लोग बोलते हैं चौथे नंबर पर जैव चिकित्सक अपशिष्ट। पहले हम लोग बात करते हैं नगर पालिका अपशिष्ट या म्युनिसिपल वेस्ट। दोस्तों, इस प्रकार के अपशिष्ट में कूड़ा करकट, राख, नए नए भवनों के निर्माण एवं पुराने भवनों के क्षय से प्राप्त अपशिष्ट, उपचार संयंत्रों से प्राप्त अपशिष्ट एवं विशेष अपशिष्ट सम्मिलित हैं। पहला इसमें आता है भोज्य पदार्थ अपशिष्ट यानी फूड वेस्ट। खाद्य व्यर्थ ऐसा व्यर्थ है जो कि फलों, तरकारियों, खाना पकाने एवं खाने के में हुए व्यर्थ के रूप में होता है। ऐसा व्यर्थ शीघ्रता से गर्म मौसम में अपघटित हो जाता है और दुर्गंध पैदा करता है। इसके ऊपर मक्खी, मच्छर, पिस्सू व चूहे आदि पनपते हैं। दूसरा होता है राख या बोलते हैं ऐस। लकड़ी, कोयले, कोक एवं अन्य ज्वलनशील पदार्थों को जलाने से जो पाउडर या क्लिंकर आदि के रूप में प्राप्त होता है उसे राख कहते हैं। तीसरा आता है सूखा कचरा या रबिश। भोज्य पदार्थों के अपशिष्ट को छोड़कर सभी प्रकार के ज्वलनशील एवं अज्वलनशील ठोस अपशिष्ट ही सूखा कचरा कहलाता है। ज्वलनशील व्यर्थ जैसे कागज, कार्डबोर्ड, कपड़ा, प्लास्टिक, रबड़, चमड़ा, फर्नीचर आदि हैं। अज्वलनशील पदार्थ जैसे कंकरी, कांच, टिन, एल्युमिनियम, कनस्तर आदि हैं। फोर्थ है आपका निर्माण एवं ढहा अपशिष्ट या कंस्ट्रक्शन एंड डिमोलिशन वेस्ट। मकान एवं संरचना आदि के बनाने में ईंट, पत्थर, रोड़ी, सीमेंट, विद्युत अवयव आदि व्यर्थ के रूप में प्राप्त होते हैं। इसी प्रकार संरचना के तोड़ने आदि से भी प्लास्टर, पाइपों की टूट फूट आदि के रूप में ठोस पदार्थ व्यर्थ प्राप्त होते हैं। उपचार संयंत्र अपशिष्ट या ट्रीटमेंट प्लांट वेस्ट। विभिन्न सीवेज उपचार संयंत्रों से प्राप्त ठोस एवं अर्ध ठोस भी अपशिष्ट नगर पालिका अपशिष्ट के अंतर्गत आता है। फोर्थ है विशेष अपशिष्ट या स्पेशल वेस्ट। इसके अतिरिक्त गलियों में झाड़ू लगाना, कैच बेसन का अपशिष्ट, मृत जानवर, वाहनों के टूटे फूटे पुर्जे आदि सब म्युनिसिपल वेस्ट के अंतर्गत आते हैं। अब हम लोग बात करेंगे औद्योगिक वेस्ट या इंडस्ट्रियल वेस्ट के बारे में।
दोस्तों, उद्योगों से सॉलिड वेस्ट कच्चे पदार्थों से, उत्पादों से, मशीनों के टूटे फूटे भागों, संरचनाओं के निर्माण, मरम्मत एवं डिमोलिशन आदि से इकट्ठा होता है। औद्योगिक ठोस व्यर्थ ही प्रगति उद्योगों की किस्म, उनके उत्पाद, मात्रा व स्थिति आदि के आधार पर होती है, जबकि औद्योगिक व्यर्थ स्वतः ज्वलनशील, विस्फोटक, विषैला या रेडियोधर्मी हो सकता है। रसायन उद्योगों से कार्बनिक और अकार्बनिक दोनों प्रकार के अपशिष्ट प्राप्त होता है। भयावह अपशिष्ट या हजार्ड वेस्ट। भयावह अपशिष्ट वह होता है जो तुरंत अपना प्रभाव डालते हैं या दीर्घकाल तक इनका असर बना रहता है। इसमें प्रमुख, इनमें प्रमुख हैं रूप से चार प्रकार के अपशिष्ट श्रेणी में आते हैं। स्वतः ज्वलनशील, अपक्षकारी पदार्थ, अति सक्रिय पदार्थ और जहरीले पदार्थ। भयावह अपशिष्ट से रसायन, रेडियोधर्मी पदार्थ, जैविक अपशिष्ट, विस्फोटक एवं अत्यधिक ज्वलनशील पदार्थ ही सम्मिलित समझे जाते हैं। जैविक अपशिष्ट पदार्थों के प्रमुख स्रोत अस्पताल एवं जैविक अन्वेषण केंद्र हैं। प्रमुख भारतीय नगरों में ठोस अपशिष्ट की मात्रा दिल्ली में 7480 टन प्रतिदिन, लखनऊ 600 टन प्रतिदिन ठोस अपशिष्ट है, मुंबई 3200 ठोस अपशिष्ट प्रतिदिन, अहमदाबाद 1200 ठोस अपशिष्ट टन प्रतिदिन, चेन्नई 1819 टन प्रतिदिन, कानपुर 2142 टन प्रतिदिन, जबकि पुणे 1000 टन प्रतिदिन। इसी प्रकार बेंगलुरु 1800 ठोस अपशिष्ट टन प्रतिदिन। अब हम लोग बात करते हैं बायोमेडिकल वेस्ट या जैव चिकित्सीय अपशिष्ट के बारे में। कोई भी ठोस अथवा द्रव अपशिष्ट जो कि मनुष्यों एवं जानवरों के परीक्षण, उपचार अथवा जैविक खोज के कार्यों से उत्पन्न होता है, जैव चिकित्सीय अपशिष्ट कहलाते हैं। जैविक चिकित्सीय अपशिष्ट की मात्रा का आकलन हम इस प्रकार से कर सकते हैं, जिसमें हमने कानपुर के तीन अस्पतालों के अपशिष्ट निपटाए हैं। पहला लाल लाला लाजपत राय अस्पताल दस सौ पाँच बिस्तरों की संख्या, दो सौ साल, दो सौ सोलह ग्राम बिस्तर प्रतिदिन मात्रा। इसी प्रकार residency medical diagnostic centre six बिस्तरों की संख्या सिक्सटी वन, तो यहाँ पे मात्रा है सिक्स फिफ्टी वन ग्राम बिस्तर प्रतिदिन। मरीचपुरम अस्पताल 210 बिस्तरों की संख्या, तो 110 ग्राम बिस्तर प्रतिदिन। यूपी में सभी अस्पतालों में कुल तिरसठ हज़ार बिस्तर हैं, जिनसे लगभग 43,000 किलोग्राम जैव चिकित्सीय अपशिष्ट उत्पन्न होता है। इस अपशिष्ट से कई प्रकार की बीमारियां भी फैलने का खतरा बना रहता है।
ऐसे कचरे को इकट्ठा करते समय इसे अलग अलग पात्रों में छांट कर एकत्र करना चाहिए, जिससे इनका समापन अलग अलग तरीके से किया जा सके। सुइयों को तोड़कर ही फेंकना चाहिए। इसके उपचार की निम्न विधियाँ हैं। एक होता है जलाना यानी इंक्रीनेशन, कीटनाशन यानी स्टेरिलाइजेशन, रसायनों के प्रयोग से यानी बायोकेमिकल्स। आजकल इस तरह के कचरे को अधिक गहराई में खोदकर दबा देने तथा जलाने के द्वारा इसका समापन किया जा रहा है। Thanks for watching and sharing.